मैं आज आपको बता रही हूं कि अस्तर लाइनिंग के साथ जब गहर जादा होता है तो इसको आप इस तरहां से चुन दे सकते ही रेखें मैंने ये फ्रेंट बनाये वाई रेके चुने दीवी बारिक बारिक ये रेके इसका अस्तर है तो बड़ा गहर था लंबा गहर था इस इस प्रेंड त्यार करके रखता है फ्रांग का ये इसका बैक आट थी whether he is the बट एक है पूड़ा जितना मरजी हो आप अपने अपने इक अधी जो लेनो इस तरह से मैंने अस्तर सब्सक्राइब इस तरह के साथ ही स्टीच किया है बड़ी बखिया इस से बड़ी बट अवर से आभे धागा उठाईंगा अधाय यहां से और इस तरह को से बारीक बारीक चुनों में खेशते रहें और चुने बनाते रहें तो इस तरह की है इतना आपको चाहिए जितना आपकी बोड़ी है प्रावक की इस पर हमें इसको करें तरह थागा खेंच करें कि इसको पराबर करते नहीं अब एक तरह से अगर आपको लगता है टाइट हो गया तो खेंचने यह ज़ादा तो दूड़ गया तो फिर यह केच नहीं सकेंगे तो आप दूसरी साइट से स्थना से अण्यूंस वेदिए इसमें बहुत असानी हो बनाते हैं प्लेट्स भी बनती है लेगन थोड़ा सा मश्किल होता है यह साम होता है जो उसी टालना है इस तरह को खेंचते हैं और यह चुन है करते हैं रावार बन गहर के लिए होता है जो जादा गहर होता है तो हम इस तरह से यह तरीका करते हैं कि आप साइवाने कच्छी और इसको थागे को पारी इस थाव खेशने कच्छ दाब और यह त्यार बनाने आप इसको करके इस तरह टेज कर दिये मेरा बैक पाइट रखाने इसी तरह से यह जोईन किया मैंने बना कि देखिए बैक पाइट ने लगाया था इसका इस तरह से बारी परी चुनें आ जाएंगी और फ्रांक को खेर और अबसुर्वत लगता है इस तरह से यह मेरी फ्रांक तेया है अमीद आपको वीडियो पसाना है वीडियो पसाना है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत पुरिए अस्सलाम अलेकुम अमीद आपको